हेलो टू ऑल, मेरा नाम है अतुल यादव और आप सबका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel UC LIVE पर। और एवरेज का जो सेशन हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है, अभी एवरेज की जो ये सीरीज स्टार्ट करी की हुई है, उसी के अगले पड़ाव में आ गए हम लोग। आज एक नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि भी एवरेज में किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, किस किस टाइप से एग्जामिनर जो है वो क्वेश्चन पूछा जाएगा। सबसे पहला जो हमारा इस पूरे एवरेज को कंप्लीट करने का रहेगा कि सबसे पहले हम लोग टाइप वाइज जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो बनाएंगे। सारे के सारे टाइप्स को कवर करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे कि भाई प्रीवियस ईयरली क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं एसएससी में, और आप देखेंगे कितनी हेल्पफुल रही है पूरी की पूरी सीरीज आप लोगों के लिए। सो, बिना ज़्यादा हम टाइम इन्वेस्ट किए हम लोग ये सेशन शुरू करते हैं अभी। तो सबसे पहले जो मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि एवरेज अभी जो आज हम टाइप करने जा रहे हैं वो एज बेस्ड क्वेश्चंस की टाइप करने जा रहे हैं, यानी जो एज पे आधारित क्वेश्चंस आ जाते हैं अक्सर। तो भाई जो एज बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है, वो क्या है कि मान के चलिए कि अगर मैं बात करता हूं प्रेजेंट एज की रेशियो की, मान के चलिए अभी प्रेजेंट एज के रेशियो की बात करता हूं कि भाई अभी जो फिलहाल जो प्रेजेंट है, प्रेजेंट एज मान के चलिए तीन लोग हैं A B C, A B C की प्रेजेंट एज का रेशियो अगर 40 साल है, 40 इयर्स है, जो बात हमें समझनी है वो कॉन्सेप्ट का जो समझना है वो देखिएगा भी कि कॉन्सेप्ट क्या कहता है, कि भाई एवरेज का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या कह रहा है। अगर मान के चलिए ए बी सी तीन लोग हैं, उनकी प्रेजेंट एज अगर 40 साल है, तो आज से 4 साल बाद की एवरेज अगर आपसे कोई पूछ ले कि भाई आफ्टर 4 इयर्स, यानी भाई आफ्टर 4 इयर्स 4 साल बाद इनकी जो एवरेज है वो क्या होने वाली है भाई। भाई 4 साल बाद ए बी सी की एवरेज जो है वो 40 अगर अभी है तो 4 साल बाद वो 40 प्लस 4 हो जाएगा, यानी कितनी हो जाएगी भाई 44 साल हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? चलो जाहिर सी बात है। आखिर क्यों होगा भाई ऐसा? भाई 4 साल बाद पूछ ले या 4 साल पहले पूछ ले, यानी आपसे बोल पूछा जाए 4 इयर्स अगो, 4 साल पहले ए बी सी तीनों की भी एवरेज क्या हो जाएगी 40 माइनस 4, यानी कितना हो गया भाई 36 साल। चाहे तो 4 साल बाद पूछ ले, चाहे 4 साल पहले पूछ ले, चाहे प्रेजेंट एज का जो रेशियो दे रखा है आपको अगर तो 4 साल पहले या 4 साल बाद का पूछ ले तो आप बता सकते हैं, या फिर 4 साल पहले का एवरेज दे रखा है तो प्रेजेंट एज का रेशियो फाइंड कर सकते हैं। यानी मान के चलिए आपको बोला हुआ है भाई 4 साल पहले जो एवरेज था तीन लोगों का वो 36 साल था, तो आपको पता है 4 साल बाद जो उनका एवरेज हो जाएगा यानी प्रेजेंट जो रेशियो में एवरेज हो जाएगा वो 40 साल होगा।
आप कहेंगे ऐसा क्यों भाई? जितने साल बढ़े हैं उतने ही साल एवरेज में भी ऐड कर दीजिए, नया एवरेज आ जाएगा। सीधी सीधी बात है। और इसका बेसिक कोर कॉन्सेप्ट मैंने पहले ही बता दिया था कि भाई अगर मान के चलिए एवरेज कभी भी एवरेज में अगर पहले भी बताया था कि 10 बच्चे अगर हमारे पास क्लास में हैं, यानी अगर मैं मान के चलता हूं क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं हमारे पास, 10 स्टूडेंट्स हैं। मैंने आपको पिछले सेशन में यही बात बताई थी कि क्लास में अगर 10 स्टूडेंट्स हैं और उनका जो एवरेज स्कोर है क्लास का वो 6 नंबर है, 6 मार्क्स है, एवरेज स्कोर जो है वो 6 मार्क्स है आउट ऑफ 10। पर अगर एक क्वेश्चन गलत हो जाता है, हर बच्चे के 2 नंबर ग्रेस मार्क के देने पड़ गए, तो जो नई एवरेज आएगी वो कितनी हो जाएगी भी 8 नंबर हो जाएगी। यानी अगर प्रत्येक संख्या में सेम डिजिट अगर आप ऐड करोगे तो वो सेम डिजिट एवरेज में भी ऐड हो जाती है। भाई 10 के 10 बच्चों को 2 2 2 ऐड कर दोगे, plus two plus two plus two add कर दोगे तो ठीक एवरेज भी कितनी बढ़ जाएगी, प्लस टू बढ़ जाएगी। सेम चीज यहां पर है कि भाई अगर आयु अभी ए बी सी तीन की आयु, तीनों लोगों की एज जो है वो कितनी है, 40 साल है मान के चलिए। तो अगर ए बी सी की प्रेजेंट एज 40 साल है तो 4 साल बाद ए भी 4 साल बड़ा हो जाएगा, बी भी 4 साल बड़ा हो जाएगा, सी भी 4 साल बड़ा हो जाएगा। यानी हमने तीनों में 4 4 4 ऐड करा तो जो नई जो एवरेज है वो भी क्या हो जाएगी भाई, 4 ऐड होके आ जाएगी, यानी 44 ईयर्स हो जाएगी। अब इसको उदाहरण के तौर पे तो आपने समझ लिया, अगर मैं इसको कॉन्सेप्ट वे में बता देता हूँ तो आपको देखिए मान के चलिए ए की जो आयु है वो एक्स ईयर है, बी की जो एज है वो वाई है, सी की जो एज है वो है जेड है भाई। अभी फिलहाल अगर मैं बोलूं कि भाई इनकी जो एवरेज है वो एवरेज क्या हो जाएगी भाई, x plus Y plus Z divided by 3, ये इनकी एवरेज हो गई। अगर मैं 4 साल की बात, बात की बात करूं, ये, ये हो गया हमारे पास प्रेजेंट रेशियो। आफ्टर 4 इयर्स यानी 4 साल बाद, 4 साल बाद भाई ए की जो एज है वो हो जाएगी एक्स प्लस फोर, बी की जो एज है वो हो जाएगी वाई प्लस फोर, सी की जो एज है वो हो जाएगी जेड प्लस फोर, यानी सब में 4 4 ऐड कर दिया। अब इनकी अगर मैं एवरेज पूछूं भाई, एवरेज बताऊं आपको तो एवरेज क्या होगी भाई, x plus four, Y plus four, Z plus four divided by three, भाई इसको 3 से डिवाइड कर देंगे, यानी क्या कह सकता हूं मैं इसे, x plus Y plus Z plus twelve divided by three. भाई 12 को 3 से मैंने अलग डिवाइड कर दिया, 3 को तो अलग अलग नीचे कर सकते हैं, भाई 3 से 12 कट गया, कितना आ गया भाई 4। यानी हमारी जो एवरेज आई वो देखो ये x plus Y plus Z plus three क्या है, ये ओल्ड एवरेज है। ओल्ड एवरेज प्लस कितना आ रहा है भाई 4 आ रहा है। तो वही चीज मैं समझाना चाह रहा था कि भाई ओल्ड एवरेज प्लस 4 हो जाएगी आपकी न्यू एवरेज। ये कोर कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट है। ये जैसे ही कॉन्सेप्ट आपने सीख लिया, समझ लिया, तो आगे की चीजें आपको क्लियर होती जाएंगी कि भाई किस तरीके से क्वेश्चन रन कर रहा है। यानी जो भी एवरेज है, 4 साल पहले की पूछ लें, 4 साल बाद की पूछ लें, या 4 साल पहले की देके प्रेजेंट की पूछ लें, कुछ भी पूछ लें आपसे, सीधा सीधा जितने साल बाद की बात हो रही है एवरेज में भी उतना उतना ऐड होता जाता है। आगे चलते हैं, हम इस टाइप के क्वेश्चंस, किस टाइप के क्वेश्चंस एसएससी ने पूछे हैं, उन टाइप्स को एक बार देखने का प्रयास करेंगे।
भाई क्वेश्चन हमारे पास आ गया ये कि the average age of husband wife was 27 years. Husband and wife की जो एवरेज एज है वो 27 इयर्स है when they married 4 years ago. भाई 4 साल पहले उनकी शादी हुई है, 4 इयर्स अगो यानी 4 साल पहले शादी हुई, भाई शादी हो गई, हस्बैंड एंड वाइफ बन गए। अब उनकी जो एवरेज है वो 27 साल है। अगर 4 साल पहले इनकी एवरेज 27 साल है और मैं पूछूं भाई प्रेजेंट एवरेज क्या होगी, भाई अगर 4 साल पहले 27 साल है तो भाई प्रेजेंट जो एवरेज है हस्बैंड और वाइफ की वो 31 साल होनी चाहिए। हस्बैंड प्लस वाइफ 27 प्लस 4 कितना हो जाएगा भाई, 31 साल, यानी जो एवरेज यहाँ थी उसी में प्लस 4 हो जाएगा। यस और नो, प्रेजेंट एज मिल गई। यानी अगर आज की मैं बात करूं तो आज के समय हस्बैंड और वाइफ की जो एवरेज एज है वो 31 साल है, लेकिन 31 नहीं है क्योंकि एक बच्चा भी पैदा हो गया भाई इन चार साल, इन चार साल के दौरान एक न्यू बेबी बॉर्न हुआ है, एक बच्चा पैदा हुआ है। अब उनकी पूरी फैमिली की एवरेज जो है प्रेजेंट, यानी हस्बैंड वाइफ और एक चाइल्ड जो नया आ चुका है, अब इन तीनों की मिला के एवरेज कितनी हो गई भाई, इकतीस, 21 साल हो गई है। यानी भाई गड़बड़ हो गई। ये जो बच्चा आया है ये 31 साल का तो है नहीं, जाहिर सी बात है ना ही ये 21 साल का है, 4 साल में 21 साल का बच्चा नहीं हो सकता, ये भी सीधी सीधी बात है। हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड की जो एवरेज अब हो गई वो 21 साल हो गई। यानी अगर हमें इसकी चाइल्ड की एवरेज निकालनी है, भी प्रेजेंट एज ऑफ चाइल्ड क्या है, बच्चे की उम्र क्या है। देखिए एक बात तो क्लियर है हमें कि भाई हस्बैंड और वाइफ की जो एवरेज है फिलहाल जो प्रेजेंट में एवरेज है वो 31 साल होनी चाहिए थी कायदे से, लेकिन अब 21 साल है। यानी ये जो बच्चा है चाइल्ड, ये 21 साल का तो है नहीं, यानी सबकी उम्र 21-21 है, जो कि गलत बात है। अच्छा जी, अब ये जो चाइल्ड है वो 21 साल का है। आप या तो इसे आंसर मेथड से भी कर सकते हैं या डायरेक्ट सोच के भी कर सकते हैं। चाइल्ड जो है वो 21 साल का है, जो कि गलत बात है, सीधी सी बात है। यानी ये 21 इसके खुद के नहीं है, इसे 21 साल का बनाया गया है, एवरेज के तौर पे इसे दिया गया है। किसने दिया भाई? हस्बैंड और वाइफ ने दिया। कितना कितना दिया भाई? दोनों ही इकतीस इकतीस साल के हैं, दोनों ने ही अपना 10-10 साल इसको दे दिया, तभी तो वो 21 21 के बनेंगे। यानी ये भी 31 का था, ये भी 31 का था, इसका मतलब क्या हुआ, 10 इसने अपने दे दिए, 10 इसने अपने दे दिए, तभी तो ये 21 और 21 के बने। यानी इस बच्चे को 20 साल दिए गए हैं। तो यानी इसकी एक्चुअल में जो एज थी वो कितनी थी भाई, 1 ईयर थी, 1 ईयर। तो भाई ये आंसर हो गया भाई, चाइल्ड की जो एज है वो कितनी है, 1 साल है। इस तरीके से हमें क्वेश्चन को समझ के करना है। अब आप कहेंगे सर ये तो ठीक है, सोचना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, सीधी सीधी बात बताओ, ये सब बातें नहीं करनी। तो सीधी बात है भाई, आंसर मेथड हमारे पास है। आंसर मेथड क्या कहता है भाई, एवरेज हमारे पास मम्मी पापा जो हैं, हस्बैंड वाइफ जो हैं, उनकी एवरेज है 31 साल, दो लोग हैं, यानी उनकी आयु का जोड़ कितना हो गया, 62 साल। लेकिन अगर उनके बच्चे को भी इंक्लूड कर लिया जाए तो एवरेज हो जाती है 21, यानी 21 इंटू 3 करेंगे तो कितना हो गया भाई, 63 साल। भाई पहले दोनों की आयु का सम 62 आ रहा है, बच्चे की जोड़ दिया तो 63 आ रहा है, यानी बच्चा कितने साल का है भाई, बच्चा 1 साल का है, चाइल्ड की एज क्या होगी भाई, 1 ईयर। आप डायरेक्ट करना चाहो तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो इस प्रकार से।
इस तरीके से क्वेश्चन को समझना है। हमने यहाँ आंसर मेथड लगाया, लेकिन उसमें ध्यान रखने वाली बात क्या थी कि प्रेजेंट एज का एवरेज लिया है, प्रेजेंट एवरेज लिया है। 27 साल वाला एवरेज मत ले लेना, गड़बड़ हो जाएगी। 27 साल वाला एवरेज ले लिया तो भी गड़बड़ हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The average age of father, mother and son was 42 years at the time of the marriage of son. भाई लड़के की जब शादी हुई तब मम्मी पापा और बेटे, जो भी बेटा था उनका, उनकी जो एवरेज है भाई वो कितनी है, 42 इयर्स है। भाई च-, 42 साल है। शादी कब हुई पता नहीं, लेकिन हुई है शादी, ये बात तो तय है। After 1 year an infant was born, भी उनकी शादी के एक साल बाद बच्चा पैदा हुआ। ठीक है भाई, हो गया बच्चा पैदा। After 6 years of marriage the average age of family become 36 years, यानी 6 साल बाद उनकी एवरेज फैमिली की, पूरी फैमिली का पैकेज, यानी फादर मदर सन वाइफ और चाइल्ड, पूरी की पूरी फैमिली का जो पैकेज है, 6 साल बाद उनकी एवरेज 36 साल है। तो जाहिर सी बात है अगर मैं फादर मदर और सन की अभी जो एज है इनकी रही होगी जब भी पास्ट में, लेकिन अगर मैं इनकी प्रेजेंट की रेशियो पूछूं कि भाई प्रेजेंट में इनकी एवरेज क्या है, प्रेजेंट में फादर मदर और सन की जो प्रेजेंट 6 साल बाद आफ्टर 6 इयर्स, ठीक है भाई, आफ्टर 6 इयर्स की बात मैं कर रहा हूं, आफ्टर 6 इयर्स ऑफ मैरिज, यानी 6 साल बाद जो फिलहाल का टाइम है, 6 साल बाद जो उनकी एज है वो फादर मदर सन उनकी एवरेज कितनी हो जाएगी भाई, 48 हो जाएगी। पहली बात तो ये, अगर इन तीनों की एवरेज 48 है तो मैं इनका सम भी निकाल सकता हूं, यानी 48 इंटू तीन कर देता हूं, 40 इंटू तीन एक सौ बीस और 24 एक सौ चौवालीस साल। यानी भाई फादर मदर और सन इन तीनों की उम्र को अगर जोड़ दिया जाए तो 144 साल आएगा। 6 साल बाद की कहानी, आफ्टर 6 इयर्स की बात की बात कर रहे हैं, ठीक है भाई। अच्छा जी, अब जब ये 6 साल पहले की बात थी जब फादर मदर और सन थे 42 साल के, तो इनकी वाइफ आई, बेटे की जो वाइफ आई उसकी उम्र क्या मान ली भी हमने, उसकी उम्र मान ली भी हमने एक्स ईयर्स की है, हमें नहीं पता कितने साल की विवाहिता बहू जो आई है घर में वो कितने साल की, वो एक्स ईयर्स की हमने मान लिया। लेकिन मुझे बताइए कि शादी के ठीक 1 साल बाद बच्चा हो गया, तो क्या चाइल्ड की एज हमें पता है? भाई चाइल्ड की एज हमें पता है कि भाई 6 साल हो गए शादी हुए और 1 साल बाद बच्चा हुआ था, तो चाइल्ड की एज जो है वो कितनी है भाई, 5 ईयर है। तो अब बात करते हैं 6 साल बाद के सिनेरियो की। 6 साल बाद क्या सीन बन रहा है भाई? 6 साल बाद फादर मदर सन और सन की वाइफ और उनका बच्चा चाइल्ड, इन सब की एवरेज, इन पांचों की जो एवरेज है वो 36 साल है भाई। 36 साल अगर पांचों की एवरेज है तो मैं कहता हूं पांचों की आयु भी बता सकते हैं हम, 36 इंटू पांच कर देंगे भाई, छह पंजे तीस, जीरो तीन, पांच तीन पंद्रह और तीन अठारह, एक सौ अस्सी साल टोटल इनका जो एज है वो 180 साल। अच्छा, फादर मदर और सन का 6 साल बाद का हमने सम निकाल लिया था, 144 साल के हो चुके ये तीनों मिलाकर। वाइफ जो है वो एक्स ईयर की थी शादी के समय में, शादी जब हुई तब हमने माना वो कितने साल की थी, एक्स ईयर की थी at the time of marriage.
भाई मैरिज जब हुई तब वो एक्स साल की थी, छह साल हो गए शादी को, तो अब उसकी उम्र कितनी होगी, एक्स प्लस सिक्स हो गई। बेटा जो है उनका वो पांच साल का है भाई, बेटा पांच साल का है। बड़े प्यार से आप यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पचपन, और एक सौ अस्सी में से एक सौ पचपन गया तो कितना आ गया भाई, पच्चीस साल आ गया। यानी जो वाइफ है लड़के की वो पच्चीस साल की थी शादी के समय पे, at the time of marriage. At the time of marriage की एज है भाई, ये ध्यान रखना भाई, at the time of marriage की जो एज है वो हमें फाइंड करने को बोला था। ऑप्शन में आपको इकतीस साल भी मिलेगा, इकतीस साल फिलहाल उसकी उम्र होगी लड़की की, पहले ही उसकी जो शादी के समय जो उम्र थी वो कितनी थी भाई, पच्चीस साल थी। इसमें गलती बहुत ज्यादा हो जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the average of eleven players of cricket team is increased by two, यानी ग्यारह लोग हैं क्रिकेट टीम में, जाहिर सी बात है ग्यारह से ज्यादा हो भी नहीं सकते हैं। तो भाई ये क्रिकेट टीम है, ग्यारह प्लेयर हैं, ठीक है भाई, ये बात तो जग जाहिर है कि ग्यारह प्लेयर्स होते हैं। कि भाई average of eleven players of cricket team is increased by two, दो बढ़ जाती है, दो महीने बढ़ जाती है एवरेज एज, दो साल नहीं बढ़ रही, ढाई साल नहीं बढ़ रही, एक साल नहीं बढ़ रही, दो महीने बढ़ा दी एवरेज एज। ये थोड़े क्वेश्चन पेचीदा हो जाते हैं। When two of them is twenty years and eighteen years replaced by two new players, भाई बीस साल और अठारह साल के दो प्लेयर्स को रिप्लेस कर देते हैं और नए आ जाते हैं। Find the average of new player. तो देखिए भाई सीधी सी बात है कि भाई अगर हमें एवरेज निकालना है, average age of new player निकालने हैं, तो ये जो नए प्लेयर आए इनकी एवरेज क्या होगी, तो भाई ये तो दो जने आए हैं, तो दो आए हैं तो इनकी जो एज का सम है उसको हमें टू से डिवाइड करना पड़ेगा। अब इनकी एज कैसे पता करेंगे? इनकी एज पता करने का मैंने आपको पिछले भी सेशन में हमने डिस्कस किया था कि एक बोट से अगर एक आदमी उतर जाता है, रिप्लेसमेंट हो जाता है और उसका एक नया आदमी आता है उसकी जगह और उनकी एवरेज बढ़ जाती है घट जाती है, तो कैसे करते हैं क्वेश्चन को, ये पिछली वीडियो में बता रखा है। तो सेम चीज यहाँ पे देखेंगे भी जो लोग गए हैं, यानी एक बीस साल का गए, एक अठारह साल का, यानी कुल अड़तीस साल के लोग गए हैं मिलाकर। ये जो अड़तीस साल कम हुए हैं, ये जो अब दो नए प्लेयर आए हैं, जाहिर सी बात है अड़तीस साल के तो हैं ही हैं, पक्का है, क्योंकि अड़तीस से भी ज्यादा बड़े हैं ये, क्योंकि इनके आने की वजह से हर एक प्लेयर के दो महीने ग्रोथ हो गई है। तो भाई ये जो हैं वो अड़तीस साल के हैं, प्लस सिर्फ अड़तीस साल के नहीं है, अड़तीस से ज्यादा के हैं, क्योंकि इनके आने की वजह से एवरेज बढ़ी है। भाई कोई पूछेगा भाई कितनी एवरेज बढ़ी है, तो भाई इनके आने की वजह से दो महीने बढ़ गई ग्यारह प्लेयर्स की। भाई दो महीने बढ़ गई, अड़तीस साल के ये खुद हैं, तो इन्होंने दो इंटू ग्यारह महीने भी बढ़ा दिया।
अब भाई दो इंटू ग्यारह महीने का मतलब क्या हुआ भाई, अड़तीस साल के ये हैं प्लस बाईस महीने और बढ़ गए टीम के अंदर। अड़तीस साल प्लस बाईस महीने फालतू के थे, मतलब ये जो बच्चे जो दो आए थे, जो दो प्लेयर आए थे, ये अड़तीस साल के नहीं थे, प्लस बाईस महीने और एक्स्ट्रा उम्र थी इनकी, तभी इन्होंने दो दो बांट दी सबके अंदर, और इस तरीके से करके ओवरऑल एवरेज जो है वो दो महीने बढ़ गई। तो भाई अगर मैं इसको दो से डिवाइड कर दूंगा तो इनकी एवरेज आ जाएगी, इन दोनों लड़कों की एवरेज आ जाएगी जो नए आए हैं, यानी अड़तीस को दो से डिवाइड करता हूँ कितना आ जाएगा भाई उन्नीस साल, और बाईस को दो से डिवाइड कर दिया भाई कितना आ गया भाई ग्यारह महीने, यानी इन दोनों की जो एवरेज एज थी वो कितनी थी भाई उन्नीस साल ग्यारह महीने। ये हमारा आंसर होगा भाई उन्नीस साल ग्यारह महीने, this is our answer. ये अगर हमने करना सीख लिया तो हम बड़े आसानी से कर जाएंगे सारी चीजों को, बहुत ही इजीली आप क्वेश्चंस को समझना शुरू करेंगे, बहुत इजीली कर पाएंगे। ठीक है भाई, इसी के आगे चलते हैं भाई, आगे हमें क्या समझना है वो देखते हैं। आगे क्या क्वेश्चन है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है type three question based on cricket. भाई ये अलग प्रकार के क्वेश्चन है। देखिए क्रिकेट के क्वेश्चन जो भी आएंगे तो उसमें एक बात समझ लेना भाई, क्रिकेट के क्वेश्चंस में स्कोर और इनिंग का बड़ा ध्यान रखना है कि कौन से इनिंग तक का स्कोर पूछा गया है और कौन से इनिंग के बाद तक की एवरेज पूछी गई है। जैसे कि पहला क्वेश्चन ये, ये पहला क्वेश्चन इसीलिए रहता कि इनिंग का कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर हो जाए। In a twenty first inning batsman score एक सौ उन्नीस, यानी इक्कीसवीं जो इनिंग थी उसमें उसने एक सौ उन्नीस रन बनाए हैं, अभी तक एक सौ उन्नीस नहीं बनाए, इक्कीसवीं इनिंग में एक सौ उन्नीस बनाए हैं। Then his average increase by three, then find average after twentieth inning, average after twenty first inning. देखिए दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इक्कीसवीं इनिंग यानी अगर बच्चा इक्कीसवीं इनिंग, प्लेयर अगर इक्कीसवीं इनिंग खेल रहा है तो जाहिर सी बात है वो बीस मैच ऑलरेडी खेल चुका है, बीस इनिंग ऑलरेडी खेल चुका है वो। अब भाई हमें कैसे करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन, आंसर मेथड जिंदाबाद भी, आंसर मेथड तो हर जगह लगेगा आपका। भाई एवरेज जो है नहीं पता कितनी एवरेज थी भाई, एक्स एवरेज है, कितनी इनिंग्स खेली भाई बीस खेली, तो कितने रन बनाए लड़के ने, ट्वेंटी एक्स रन बना दिए, यानी जितने इनिंग को एवरेज से मल्टीप्लाई करोगे आपका टोटल स्कोर आ जाएगा। बीस मैच थे, हर मैच में एक्स रन बनाए, टोटल कितने रन बनाए ट्वेंटी एक्स। अब हुआ क्या, then is average increase by भाई इक्कीसवीं इनिंग में, यानी नेक्स्ट इनिंग, एक और इनिंग यानी इक्कीस इनिंग हो गई। अब जो है क्या बात हो रही है भाई, in twenty first inning the average increase by three, यानी जो पहले जो एवरेज थी एक्स, अब वो तीन बढ़ गई है, यानी अब जो है वो कितनी एवरेज होगी भाई twenty one x plus sixty three, इतना स्कोर हो गया बैट्समैन का। इक्कीसवीं इनिंग के बाद इतना स्कोर हो गया। लेकिन इन्होंने एक बात बता रखी है कि उसने इक्कीसवीं इनिंग में एक सौ उन्नीस रन बनाए थे। तो भाई इक्कीसवीं इनिंग तक हम दो तरीकों से पहुंच सकते हैं। पहला तो एवरेज वाला मेथड हो गया twenty one x plus sixty three. दूसरा मेथड क्या है हमें इक्कीसवीं इनिंग तक पहुंचने का कि भाई इक्कीसवीं इनिंग तक कितने रन बनाए, भाई बीस इनिंग तक जितने रन बनाए थे और 21वीं इनिंग में जितने रन बनाए उनको जोड़ दो तो कुल सम आ जाएगा फिर से। भाई 20 इनिंग तक कितने रन बनाए थे उसने, 20 इनिंग तक बनाए थे उसने 20 एक्स रन, और 21वीं इनिंग में कितने रन बनाए, 119 रन बनाए। तो क्या ये और ये दोनों बराबर होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि 21वीं इनिंग का स्कोर कैसे निकलेगा, 21वीं इनिंग का स्कोर और 21 इनिंग तक का स्कोर कैसे निकलेगा, तो आप समझ जाएँगे। एक 21 इनिंग तक का स्कोर कैसे निकल सकता है, average into number of innings को मल्टीप्लाई करेंगे, 21 इनिंग तक का स्कोर आ गया। दूसरा तरीका क्या है, 20वीं इनिंग में 20 इनिंग तक के स्क्वायर स्कोर में 21वीं इनिंग को अगर जोड़ दोगे आप तो भी मैच, तो भी हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो x is equal to कितना हो जाएगा भाई, एक सौ उन्नीस माइनस तिरसठ, यानी भाई एक सौ उन्नीस माइनस तिरसठ करेंगे तो हमारे पास उस बंदे का जो है वो स्कोर आ जाएगा जो क्या आ गया छप्पन। X is equal to कितना हो गया भाई 56। भाई 56 स्कोर था, 56 एवरेज आ गई हमारे पास। एवरेज कितनी आ गई भाई, 56 एवरेज आ गई। तो ये जो एवरेज है वो क्या है भाई, ये एवरेज है ट्वेंटी, ट्वेंटी इनिंग के बाद एवरेज कितनी है 56 है, और after twenty six, twenty first inning कितनी एवरेज हो जाएगी 59 हो जाएगी। 56 plus three is 59 is the correct answer. भाई ये हमारा आंसर है। इस तरीके से क्वेश्चन को करना है। आगे चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the average of a bowler in a certain number of matches. देखो भाई बॉलर की जो एवरेज निकालते हैं उस टाइम ध्यान रखने वाली बात क्या है कि average of a bowler in a certain number of matches is 12.4। जब बॉलर की एवरेज की बात की जाती है, भाई बॉलर की एवरेज से बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं। अक्सर होता क्या है बॉलर की एवरेज, भाई बॉलर की एवरेज है 12.4, दैट मींस उसने साढ़े बारह रन देकर, लगभग साढ़े बारह रन देकर एक विकेट प्राप्त की है। लगभग साढ़े बारह रन देकर उसने कितने विकेट प्राप्त कर ली, एक विकेट प्राप्त की है। ये बात उसको, ये बात आपको समझनी है कि भाई उसका ये है, ये उसकी एवरेज है, साढ़े बारह रन दिया एक विकेट लेता है साढ़े बारह रन देते के साथ ही। In last match, in his last match, in the last match he take 5 wickets for 26 run. Last match में उसने 5 विकेट ले लिए 26 रन देकर। तो ठीक है भाई, देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। फिर से वही अपने आंसर मेथड में आ जाओ, आंसर मेथड में आ जाते हैं भाई, आंसर मेथड में आ जाते हैं। एवरेज दे रखी है 12.4। भाई कितने मैच खेले ये नहीं पता, हमने बोला भाई एक्स मैच खेले, एक्स मैच खेले तो कितने, ये जो सम आएगा, ये जो 12.4 इंटू एक्स कर रहा हूं मैं, ये आ रहे हैं हमारे पास क्या, ये रन्स आ रहे हैं। उसने कुल कितने रन दिए, कुल उसने कितने रन दिए वो कैसे पता लगेगा, 12.4 इंटू एक्स, ये रन आएँगे भाई, कितने, इतने रन दे दिए उसने। ये जो एन हमारे पास है वो नंबर ऑफ विकेट्स हो गई उसके भाई इतने मैचेस में। The average of a bowler in certain number of matches is 12.4। In the last match he takes 5 wicket, last match में उसने 5 विकेट ली फॉर 26 रन। ठीक है भाई, तो then his average decrease by 0.4, और उसकी एवरेज क्या होगी भाई, डिक्रीज होगी 0.4 से। उसने यानी 5 विकेट देकर 26 रन, 5 विकेट तो ली है उसने, यानी पहले एक्स विकेट ली, 12.5 रन पे एवरेज पे एक्स विकेट लेता था, तो टोटल रन इतने दिए थे उसने, एक्स विकेट ले ली थी। अब ये जो है हमारे पास, उसने 5 विकेट ले ली भाई, एक्स प्लस फाइव। अब जो एवरेज है वो 0.4 घट गया, यानी अब एवरेज कितना हो गया भाई, 12 हो गया। तो यानी कुल रन उसने कितने दिए, बारह एक्स प्लस साठ। और उन्होंने बता रखा है कि भाई इन 5 विकेट लेने के लिए उसने कितने रन दिए, 26 रन दिए। तो भाई पहले रन कितने थे, 12.4x रन दे रखे थे, उसमें आप 26 ऐड कर दो तब भी टोटल रन के पास पहुँच जाएँगे। यहाँ से अगर मैं सोल्व करूँगा तो 60 minus twenty six is equal to zero point four x भाई 60 में से 26 यानी 4 और कितना आ गया भाई, 34 आना चाहिए मेरे हिसाब से, 34 आ गया भाई। 34 डिवाइडेड बाई 0.4x आ जाएगा भाई। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 340 डिवाइडेड बाई 4, तो भाई चार निम छत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस, पिचासी। तो भाई उसने जो है देखो ये find the number of wickets taken by him, कितनी विकेट उसने ली भाई, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई भाई, 85, और इधर कितनी आ गई 90। यानी before last match, last match से पहले उसने कितनी विकेट ले चुका था, 85 ले चुका था, और आखिरी मैच में उसने 5 विकेट और ले ली, यानी 90 विकेट्स ले ली टोटल। तो भाई ये 90 विकेट्स हमारा आंसर आ जाएगा। तो बॉलर की एवरेज में ध्यान रखना, जो नंबर होता है ए एन एस आंसर मेथड में जो एन होता है वो स्टैंड करता है नंबर ऑफ विकेट्स के लिए, एस जो स्टैंड करता है वो रन्स देता है, भाई कुल कितने रन दिए, इतने विकेट ली, इतने रन दिए बॉलर ने। तो भाई बॉलर की एवरेज जो है वो रन के आधार पर ही बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई इंपॉर्टेंट, ये एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। अब batsman has an average of 30 run in his forty second inning. ये कह रहे एक बैट्समैन है जिसने has an average of 30 run, 42 inning खेल चुका है, 30 रन की उसकी एवरेज है भाई। The difference between his maximum and minimum score is 100। तो भाई एक बात तो समझ लो कि आंसर मेथड सबसे बढ़िया है, अपना लिख दो सीधा का सीधा। 42 इनिंग खेली है, 30 रन की उसकी एवरेज है भाई। 42 इनिंग में तीन दूनी छह और चार तिया बारह, यानी कुल उसने 1260 रन बनाए हैं, एक बात तो तय होगी। अच्छा जी, अब आगे क्या बोल रहे हैं भाई, the difference between his highest and minimum score. भाई एक इनिंग में उसने सबसे ज्यादा स्कोर किया होगा और एक में सबसे कम स्कोर किया है, तो दोनों के बीच की जो अंतर है वो 100 है। यानी मान के चलिए हाईएस्ट उसने रन 100 रन बनाए होंगे और एक में 0 पे आउट हो गया होगा एक इनिंग में, तो उन दोनों के बीच की जो डिफरेंस है वो कितना आ गया भाई, 100 आ गया। ये बात हमें दे रखी है। If these two innings removed, अगर ये जो सबसे ज्यादा रन जिसमें बनाए थे और सबसे कम रन जिसमें बनाए थे उन दोनों इनिंग्स को हटा देते हैं तो उसकी एवरेज जो है भाई 28 हो जाती है। तो भाई ठीक है, यानी 40, अब नंबर ऑफ मैचेस कितने हो गए, 40 हो गए, और अब उसकी जो एवरेज है वो कितनी हो गई भाई, 28 हो गई, यानी 28 हमारे पास एवरेज है भाई। 28 को 4 से गुना करते हैं तो 1120 हमारे पास आ जाएगा, यानी कुल स्कोर कितना है भाई, 1120 का स्कोर है। तो बात तो ये समझ में आ गई।
तो क्या मुझे यहाँ से what is his maximum score पूछ लिया, अभी मैक्सिमम कितना उसने बनाया स्कोर ये बताना है। तो क्या आप लोग मुझे बताइए कि क्या यहाँ से अगर मैं इन दोनों को घटा देता हूँ, जीरो छह और दो चार, एक सौ चालीस, ये जो एक सौ चालीस रन फालतू के आ रहे हैं, ये एक सौ चालीस रन क्या वो हाईएस्ट और लोवेस्ट दोनों का इनिंग का स्कोर का सम नहीं है क्या भाई? हाईएस्ट प्लस लोवेस्ट, क्या ये एक सौ चालीस रन उन्हीं दो इनिंग्स में बनाए गए हैं? क्योंकि वो दो इनिंग हटा दी गई हैं और एक सौ चालीस रन का जो डिफरेंस आ रहा है, जाहिर सी बात है ये दो एक सौ चालीस रन जो बने हैं वो उन दो इनिंग्स में बने हैं, यानी दोनों इनिंग्स का सम भी आ गया, दोनों इनिंग्स का डिफरेंस भी आ गया। तो बड़े प्यार से आप हम निकाल सकते हैं। अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूं तो मेरे को मिल जाएगा भाई two H is equal to दो सौ चालीस भाई, और एच की वैल्यू मिल जाएगी भाई दो सौ चालीस डिवाइडेड बाई दो यानी एक सौ बीस। भाई हाईएस्ट जो रन स्कोर किया है उसने, मैक्सिमम रन स्कोर किया वो एक सौ बीस स्कोर किया, और लोवेस्ट जो स्कोर किया वो बीस स्कोर किया था भाई, तभी दोनों का डिफरेंस सौ का आ रहा था, तभी दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा था भाई, सौ का आ रहा था। ये बात हमें समझ में आनी चाहिए भाई। आज का ये सेशन फिलहाल के लिए हम खत्म करते हैं यहीं पर। आशा करता हूं आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे, किस तरीके से इनिंग्स को समझना है। आंसर मेथड तो आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो जहां पे भी आप चाहो, बशर्ते आपको पता होना चाहिए एन क्या है, ए क्या है, एस क्या है, किस तरीके से उसका उपयोग करना है। प्रैक्टिस करते रहिए। इसी के साथ आज का ये सेशन खत्म करते हैं, अगले सेशन में मिलते हैं। Till then bye bye, take care, have a nice day.